Hello student, welcome my YouTube channel learn and teach में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Water Jet Machining के बारे में कि ये क्या होता है, इसका यूजेज हम क्यों करते हैं, कंस्ट्रक्शन आखिर में कैसे बना होता है, पार्ट के नाम, कंपोनेंट के नाम, और फाइनली जानेंगे हम इसका क्या वर्किंग के बारे में, ये आखिर में ये काम कैसे करता है। student अगर चैनल में नए आए तो चैनल को कर ले सब्सक्राइब, क्योंकि नए नए टॉपिक को हर दिन डिस्कस करते रहता हूँ डिप्लोमा लेवल की। तो चलिए student वीडियो को शुरू करते हैं और समझते हैं क्या कि Water Jet Machining क्या होता है। तो Water Jet Machining कहने का मतलब है एक ऐसा मशीन जिसके सहयोग से, मीन्स वाटर जेट के सहयोग से किसी चीज़ को कटिंग करना, उसको हम लोग Water Jet Machining कहते हैं। ठीक है, यहाँ पे एक्सप्लेनेशन साथ लिख के बताइए, चलिए समझते हैं। ठीक है, जैसे कि लिखी हुई क्या है कि water jet machining process is a soft material cutting process with the help of high velocity of water, means water jet. Means कहने का मतलब है Water Jet Machining एक तरह का ऐसा प्रोसेस होता है जिसके द्वारा हम सॉफ्ट मटेरियल को कटिंग करते हैं, और किसके सहयोग से मटेरियल को कटिंग किया जाता है, high velocity of water. Means एक हाई वेलोसिटी के साथ हम वाटर का प्रेशर मारते हैं कोई सॉफ्ट मटेरियल के ऊपर, और इतनी प्रेशर रहती है कि वो मटेरियल को दो भाग में अलग-अलग कर देती है, मीन्स एक तरह का कटिंग कर देती है। और जो प्रेशर होती है उसे एक तरह का हम लोग वाटर जेट कहते हैं, मीन्स वाटर जेट प्रेशर उसे हम कह सकते हैं। ठीक है, नीचे के पॉइंट में लिखी हुई क्या है कि it is a dust free cutting process. ये जो प्रोसेस होती है Water Jet Machining process की, मीन्स जो मटेरियल कटिंग करने की, तो ये डस्ट फ्री होती है, मीन्स ज़्यादा इसमें डस्ट पार्टिकल उड़ती नहीं है एटमॉस्फेयर में, जो कि इकोसिस्टम ही होती है, मीन्स इन्वायरमेंट इकोसिस्टम या इको फ्रेंड हम लोग कह सकते हैं। मीन्स क्या कि it is a low operating and maintenance cost, means इसका जो कॉस्टिंग पड़ती है ऑपरेटिंग करने में भी आसानी पड़ती है, और ऊपर से इसका जो मेंटेनेंस का कॉस्ट है वो भी कम पड़ती है, क्योंकि इसमें जो यूज किया जाता है वाटर के सहयोग से किया जाता है। ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पे बहुत ही बेस्ट है। ठीक है, अब हम नीचे की यूजेस की हम बात करते हैं कि Water Jet Machining के कहाँ पे यूज होता है और किस लिए यूज किया जाता है। इसका हम लोग यूज करते हैं उस जगह पे जहाँ पे सॉफ्ट मटेरियल, जैसे कि जो इंडस्ट्री फैक्ट्री होती है जहाँ पे सॉफ्ट मटेरियल की वहाँ पे कटिंग की जाती है और उसके सहयोग से कोई प्रोडक्ट बनाई जाती है, तो उस इंडस्ट्री फैक्ट्री में इसका यूज किया जाता है। जैसे कि वो जो कटिंग करती है कौन कौन फैक्ट्री हो गई, जैसे कि सॉफ्ट मटेरियल की कंपनी, जैसे कि रबड़ हो गई, प्लास्टिक हो गई, कोई भी वुड हो गई, तो ये आसानी से उसे कटिंग कर देती है। ठीक है, नोट के तौर पे मैंने एक चीज़ बताई यहाँ पे क्या कि it is a non metallic cutting machining process, means इसमें कोई मेटल को कटिंग नहीं किया जाता। अगर मेटल को कटिंग करना है तो वहाँ पे एब्रेसिव पार्टिकल का यूज किया जाता है। ठीक है, जैसे कि Abrasive Water Jet Machining में उसका यूज करने के बाद वहाँ पे मेटल कटिंग किया जाता है। ठीक है, चलिए अब इसका हम कंस्ट्रक्शन के बारे में समझते हैं कि Water Jet Machining process का आखिर में कंस्ट्रक्शन कैसे बना होता है, कौन कौन इसके पार्ट और कंपोनेंट के नाम होते हैं। तो देखिए सबसे पहले क्या होती है, हम सबसे पहले यहाँ पे वाटर रिजर्वायर का यूज किया जाता है, जो परमानेंट वाटर स्टोरेज होती है। मीन्स एक तरह का ऐसी टंकी होती है जिसमें बहुत सारे पानी रख दी जाती है, जहाँ पे हमें इसकी Water Jet Machining की प्रोसेस के दौरान इसका यूज किया जाता है। अब क्या होती है, एक पाइप के थ्रू से हम इसे कनेक्ट करते हैं एक वाटर फिल्टर का, मीन्स इसमें अगर कुछ भी डस्ट पार्टिकल्स हैं तो उसे फिल्टराइज करें, ठीक है। तो यहाँ पे एक वाटर फिल्टर का यूज किया जाता है और यह पाइप के थ्रू वापस हम इसे कनेक्ट कर देते हैं एक तरह का वाटर पंप में, ठीक है। मीन्स जो रिजर्वायर में जो पानी है उसे खींचने का काम करती है और फिल्टर इसके दौरान बीच में क्लीनिंग करती है जो पानी आती है हमारा पंप तक, ठीक है। इसके आगे हम पाइप का यूज करते हैं और यहाँ कनेक्ट करते हैं एक तरह का इंटेंसीफायर। इंटेंसीफायर क्या काम करती है, यहाँ पे जो हमारा प्रेशर होती है, जो प्रेशर होती है उसे इंक्रीज करने के लिए, जो वाटर का जो प्रेशर होती है उसे इंक्रीज करने के लिए इंटेंसीफायर का यूज किया जाता है, ठीक है। और जस्ट इसके बगल में हम यूज करते हैं क्या, एक हाइड्रोलिक यूनिट। ये हमारा हाइड्रोलिक यूनिट है, ये हमारा इंटेंसीफायर होती है, ठीक है। तो हाइड्रोलिक यूनिट की इसे यूज किया जाता है। उसके साथ में यहाँ पर प्रेशर गेज का यूज किया जाता है कि ये क्या काम करती है कि जैसे कि अगर जो इंटेंसीफायर है इसमें अगर प्रेशर की कमी हो जाती है तो हाइड्रोलिक यूनिट के सहयोग से वहाँ प्रेशर को लिया जाता है। जो भी प्रेशर कम रहती है उस प्रेशर को ये ऑटोमेटिक यहाँ पे हाइड्रोलिक यूनिट से लेने के बाद हमारा एक्यूमुलेटर को भेज देती है, ठीक है। और हमारा जो प्रेशर यहाँ पे प्रेशर गेज में बताती है, ठीक है। तो अब हम क्या वापस क्या करते हैं, इंटेंसीफायर से हम यहाँ पे पाइप के थ्रू कनेक्ट करते हैं एक्यूमुलेटर। एक्यूमुलेटर क्या होती है, एक तरह के वाटर स्टोरेज से कह सकते हैं, मीन्स टेम्प्रोरी वाटर स्टोरेज जिसे कहा जाता है। जो हमारा प्रेशर को रेगुलेट में हमारा जो प्रेशर है हमारा जो नोजल तक पहुंचती है तो उसे कंटिन्यू पानी फ्लो कराने के लिए इसे एक तरह का एक्यूमुलेटर का यूज किया जाता है। मीन्स जो हमारा प्रेशर के साथ जा रही है, यहाँ पे जैसे कि हमारे जो प्रेशर गई तो ये प्रेशर के साथ बनाए हुए प्रेशर को भी मेंटेन की हुई है और इसमें जो वाटर है उसको भी मेंटेन की हुई है, ठीक है। मीन्स दोनों चीज़ को एक साथ रख के मेंटेन करने के बाद ये हमारा पानी को कंटिन्यू हमारे नोजल तक पहुंचाने में मदद करती है और ये कंटिन्यू हमारा पानी ख़त्म होने नहीं देती है। उससे पहले यहाँ पे हमारा पंप के थ्रू वापस ले लेती है एक्यूमुलेटर, ठीक है। अब हम आगे की बात करते हैं। आगे में क्या होती है, पाइप के थ्रू हम कनेक्ट करते हैं यहाँ पे क्या, Direction control valve. Direction control valve क्या काम करती है कि ये हमें जब ये नोजल को या फिर इस, इस सिस्टम को कहीं मोड़नी होती है, जैसे इस तरह से ये हमारा कंट्रोल करती है मीन्स वाटर के फ्लो को, और इसे ऑन ऑफ भी हम इसके दौरान कर सकते हैं, ठीक है। और जस्ट इसके नीचे हम यूज करते हैं एक तरह का फ्लो रेगुलेटर वाल्व का यूज किया जाता है। फ्लो रेगुलेटर वाल्व क्या काम करती है, ये वाटर की फ्लो को, प्रेशर को कम बेसी करने में ये काम करती है। अगर प्रेशर हमें ज़्यादा चाहिए तो इसे ज़्यादा खोल दीजिए, अगर प्रेशर हमें कम चाहिए तो इसे कम खोल दीजिए, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे वाटर के फ्लो को, प्रेशर को ये रेगुलेट करता है, इसी करने से फ्लो रेगुलेटर वाल्व कहा जाता है, ठीक है। तो ये हमारा फ्लो रेगुलेटर वाल्व है। अब जस्ट इसके नीचे पाइप थ्रू हम यूज करते हैं एक तरह का नोजल। नोजल क्या काम करती है, for increasing kinetic energy, means जो वाटर की जो वाटर की काइनेटिक एनर्जी है उसे इंक्रीज कराने के लिए इस नोजल का यूज किया जाता है, ठीक है। जो हमारा जो वर्कपीस के ऊपर डायरेक्ट पड़ने से हमारा वर्कपीस पे बहुत हाई प्रेशर पड़ती है, जिसके दौरान वर्कपीस दो भागों में कट के अलग हो जाती है, ठीक है। तो इसको लिए है जो एक तरफ सॉफ्ट मटेरियल है, इसे आप कुछ भी मान सकते हैं, जैसे कि रबड़ मान सकते हैं, प्लास्टिक या वुड भी मान सकते हैं, ठीक है। तो और जस्ट इसके नीचे में क्या होती है, ये एक तरह का टॉप की तरह बनी होती है जो पानी को बाहर निकालने में मदद करती है, क्योंकि ये प्रेशर जब मारती है पानी के साथ, इस तरह का गंदगी वाली जो पानी गिरती है तो उसे एक तरह का ड्रेन के सहयोग से इसे बहा दिया जाता है, ठीक है। एक तरह से पोर्ट कर सकते हैं जहाँ पे हम वर्क पीस में यहाँ पे इस दौरान यहाँ पे वर्किंग करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से पूरी इसकी कंस्ट्रक्शन की जाती है लास्ट तक या हमारा नोजल तक। अब हम समझते हैं इसका वर्किंग के बारे में, आखिर में ये Water Jet Machining प्रोसेस किस तरह से वर्क करता है। आखिर देखिए सबसे पहले क्या होती है, जैसे कि ये हमारा क्या वाटर स्टोरेज है, तो इसके सहयोग से क्या जैसे ही हमारा पंप चालू होती है, जैसे ही हमारा पंप चालू होगी तो क्या करेगी, वाटर रिजर्वायर्स के सहयोग से यहाँ पे वाटर को ले खींचेगी। खींचने के बाद जैसे ही ये आएगी हमारे पंप के पास, तो बीच में क्या हमारे यूज किया वाटर फिल्टर का, जो बीच में आने के बाद जो भी इसमें डस्ट पार्टिकल है उसे फिल्टराइज करने के बाद ये हमारा चल जाएगी वाटर पंप में। और वाटर पंप जो यहाँ पे प्रेशर देगी फाइव बार से एट बार यहाँ पर वाटर सप्लाई करेगी, मीन्स इतनी प्रेशर के साथ आगे की ओर भेजेगी। किसको भेजेगी, ये इंटेंसीफायर को यूज करेगी, ठीक है। इंटेंसीफायर में जैसे ही जाएगी तो ये क्या काम करेगी, इंटेंसीफायर यहाँ पर वाटर की जो यहाँ वेलोसिटी है, जो उसकी प्रेशर है उसे इंक्रीज करा देगी, उसे इंक्रीज कराएगी प्रेशर को। वो इंक्रीज कितनी कराएगी, वाटर के प्रेशर को कितने आखिर में इंक्रीज कराएगी, टू थाउजेंड बार से लेकर फाइव थाउजेंड बार तक ये पूरी इंक्रीज करा दी। अगर इसमें कुछ भी कमी होती है प्रेशर में तो क्या जो मेरा हाइड्रोलिक यूनिट है उस प्रेशर को यहाँ पे मेंटेन करके इस प्रेशर को यहाँ पे हमारा इंटेंसीफायर को दे देगी, ठीक है। और गेज यहाँ पर उस प्रेशर को यहाँ पे बताएगी कि आखिर में कितनी प्रेशर इसमें कम पड़ रही है और कितनी प्रेशर ये दे रही है। तो हमारा प्रेशर गेज इस सबसे यहाँ पे वर्किंग करेगी और कितनी प्रेशर हमारा इंटेंसीफायर को मिल रही है, ठीक है। और कुछ भी अगर कमी होती है प्रेशर इसमें हमारा इंटेंसीफायर में, ठीक है, तो ये क्या करेगी, हाई प्रेशर साथ जाएगी और हमारा एक्यूमुलेटर को देगी, ठीक। एक्यूमुलेटर थोड़ी देर के लिए प्रेशर को अपने पास रखेगी और उसके साथ वाटर भी हमारा रखेगी, मीन्स थोड़ी देर के लिए हमें टेम्प्रोरी यहाँ पर वाटर स्टोरेज कहते हैं, क्योंकि ये हमारा प्रेशर को भी मेंटेन करके रखेगी और हाई प्रेशर साथ जाएगी हमारा डायरेक्शन कंट्रोल वाल्व के पास। और डायरेक्शन कंट्रोल वाल्व को जैसे ही हम ऑन करते हैं तो जो डायरेक्शन में हमें चाहिए एयर प्रेशर को, तो उस डायरेक्शन में एक्यूमुलेटर से निकलने के बाद वो हाई प्रेशर से जाएगी। और यहाँ पे हम वाल्व को पहले से जो मेरा क्या है एक तरह का फ्लो रेगुलेटर वाल्व है उसे हम पहले से सेट करके रखते हैं कि हमें आखिर में कितनी प्रेशर चाहिए, जितनी प्रेशर चाहिए उस हिसाब से हम इसे क्या ओपन कर देते हैं, ठीक है। और एक हाई प्रेशर चाहिए तो हाई प्रेशर साथ इसे अनुसार इसे सेट कर दिया जाता है। और सेट करने के बाद ये हमारा नोजल के सहयोग से हाई प्रेशर साथ हमारा वर्क पीस के ऊपर जाके यहाँ पे फोर्स लगाती है, मीन्स एक तरह प्रेशर देगी। प्रेशर देगी तो हमारा नोजल क्या काम करेगी, यहाँ पर इंक्रीज कर देगी वाटर के प्रेशर को और काइनेटिक एनर्जी के साथ यहाँ पर प्रेशर मारेगी। और ये कम से कम हमारा वर्क पीस के ऊपर जब गिरेगी तो वर्क पीस हमारा दो भागों में कटिंग हो जाएगी और हमारा जो गंदी वाली पानी है, हमारा जो यूज किया हुआ वाटर है, वो हमारा ड्रेन के सहयोग सिस्टम से निकल जाएगी। और ये जो कटिंग करती है वो कितनी हमारे इंच तक कटिंग कर सकती है, zero point zero zero five से लेके zero point zero one इंच तक ये कटिंग कर सकती है, ठीक है। तो इस टाइप से ये कटिंग करेगी और इसका प्रेशर चाहे तो हम ये भी बढ़ा सकते हैं। इसकी इंचेस हम अगर मोटी इंचेस में काटनी है, मीन्स इसे और भी ज़्यादा थोड़ी चौड़ी में कटिंग कटिंग करनी होती है, तो क्या हम इसके नोजल को चेंज कर दिया जाता है, ठीक है। उस उस अनुसार उस नोजल को चेंज करके हम उस जगह पर प्रेशर को बढ़ाया जाता है और उस तरह से वहाँ पर रिक्वायरमेंट के हिसाब से उस जगह पर हम यूज करते हैं वर्क पीस के ऊपर, ठीक है। तो इस तरह से Water Jet Machining वर्क करता है और इस तरह से यहाँ पे पूरी प्रोसेस वर्क करता है और इस तरह से हमारा वर्क पीस यहाँ पे दो भागों में अलग हो जाती है, मीन्स कटिंग हो जाती है, ठीक है। तो इस तरह से सॉफ्ट मटेरियल को इस तरह से यूज किया जाता है और ये काफ़ी फास्टिंग होती है। अगर ऑटोमेटिक अगर वर्क कीजिएगा, ऑटोमेटिक Water Jet Machining जो होती है वो काफ़ी फास्ट वर्क करती है, ठीक है। तो ये सिर्फ नॉर्मली आपको मैं बताया समझने के लिए किस तरह से Water Jet Machining वर्क करता है। मुझे आशा है कि इसके बारे में बढ़िया तरह से आपको समझ में आ गई होगी। तो वीडियो देखने का thank you. और चैनल में नए आए हुए तो चैनल को हो सके तो कल सब्सक्राइब और हो सके तो वीडियो कर दीजिए लाइक। धन्यवाद।